Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you quasi contract. इसको हम constructive contract भी बोलते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना है। इससे पहले भी मैंने Business law की बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं, अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप चेक कर लीजिएगा। और हाँ, मुझसे कमेंट सेक्शन में बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि क्या मैम हम आपकी वीडियो को एज इट इज़ एग्जाम में आंसर की तरह लिख सकते हैं, तो इसका आंसर है कि हाँ, आप लिख सकते हो, क्योंकि मैं आपको अपनी वीडियो की फॉर्म में बहुत अच्छा सा आंसर फ्रेम करके देती हूँ। Okay, so without wasting any time let's get started. अब अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन आता है what are quasi contracts, explain briefly the quasi contract provided for by the Indian Contract Act, तो उसका आंसर आपको इस वीडियो में मिलेगा। और कई बार क्या होता है कि डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आता है कि Quasi Contract क्या होता है। ये दोनों क्वेश्चन जो सेकंड और थर्ड है वो इनडायरेक्ट क्वेश्चन है, जैसे कि enumerate and explain the nature of relation resembling those created by the contract. अगर आपको ये क्वेश्चन आता है तो ये Quasi Contract का क्वेश्चन है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। थर्ड अगर क्वेश्चन आता है quasi contract is not a contract at all, ये Contract नहीं होता, it is an obligation which law creates, जो लॉ ऑब्लिगेशन क्रिएट करता है। Amplify and state the quasi contract recognised under Indian Contract Act. तो इनमें से अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आता है तो उसका आंसर आपको इसी वीडियो में मिलेगा। लेकिन हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखिए, जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो एक स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन है, और स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन को कैसे लिखते हैं वो मैंने आपको बताया है अपनी वीडियो में कि जिस वीडियो में मैंने बताया है कि आप कैसे लॉ के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करें, तो वो ज़रूर देख लीजिएगा आप, ठीक है। तो इसको अटेम्प्ट करने का एक तरीका होता है स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस को। So without wasting any time चलिए आगे। फर्स्ट आपको पता होना चाहिए Quasi Contract क्या होता है। Quasi Contract एक Contract नहीं होता है। ये पार्टीज जो होती है, जब मैंने आपको Contract कराया था तो मैंने बताया था कि जो Contract होता है वो होने से पहले उसकी वैलिड एसेंशियल्स होना बहुत ज़रूरी है, जैसे उसमें Free Consent होना बहुत ज़रूरी है, पार्टीज जो है वो कैपेबल होनी चाहिए Contract में एंटर करने के लिए, उसमें एक एग्रीमेंट होना चाहिए पार्टीज़ का। तो Quasi Contract में वो कोई भी एसेंशियल नहीं होती हैं, तो एक तरह से ये Contract होता ही नहीं है। A quasi contract is a transaction in which there is no contract between the parties, मतलब पार्टीज अपनी मर्जी से Contract में एंटर नहीं करती है, लेकिन जो लॉ है वो उनको Contract में एंटर करवाता है। The law creates certain rights and obligation between them which are similar to those created by the contract, ठीक है। तो पार्टीज अपनी मर्जी से Contract में एंटर नहीं करती है, लॉ जो है वो उनको Contract में एंटर करवाता है, वो मतलब उनको एक ऐसी जिम्मेदारियों में एंटर करवाता है जो कि Contract के साथ मिलती जुलती चीजें होती हैं, ठीक है। तो इसलिए हम इसे Quasi Contract बोलते हैं।
अब एग्जाम्पल से क्लियर होगा आपको, जैसे कि if A pays a sum of money to B believing him to be his creditor, A ने कुछ पैसे जो है वो बी को पे कर दिए ये मानते हुए कि शायद उसने बी को पैसे देने थे कोई, ठीक है, कि ये मेरा क्रेडिटर है, मैंने शायद बी को पैसे देने थे, तो ए ने उसको पैसे दे दिए बी को। When as a matter of fact he was not, जबकि एक्चुअल में बी उसका कभी भी क्रेडिटर नहीं था, मीन्स बी ने कभी भी ए से पैसे लेने ही नहीं थे, लेकिन ए ने गलती से पैसे बी को डिलीवर कर दिए। अब B is bound to return the money. अब ए और बी के बीच में तो कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पे Quasi Contract एंटर हो गया उन दोनों के बीच में। अब बी की जिम्मेदारी बनती है कि वो जो पैसे उसने ए से लिए हैं वो ए को वापस करे, ये मानकर कि ए ने उसे लोन दिया है। समझ आया? मीन्स अगर आपके पास गलती से कोई, गलती से आप चीज किसी और को डिलीवर कर देते हो तो उस पर्सन की जिम्मेदारी बनती है कि वो चीज आपको वापस करे, ठीक है। ये लॉ कहता है, लॉ आपको ऐसी राइट्स और ऑब्लिगेशन में एंटर करवा देता है, तो उसको हम Quasi Contract बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पर ए और बी में कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, लेकिन वो लॉ की नजर में कॉन्ट्रैक्ट में एंटर हो गए हैं। Okay, next is characteristics of quasi contract. Correct, quasi contract की क्या फीचर्स होती हैं, क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। Such contracts are not made by the desire of the parties but are created by the law of land. ठीक है, ये डिजायर होता है इच्छा, ये कॉन्ट्रैक्ट पार्टीज की इच्छा से नहीं होते हैं, मींस दोनों पार्टीज आपस में जाके कॉन्ट्रैक्ट नहीं करती हैं, इसको लॉ जो है वो क्रिएट करवाता है, मतलब लॉ दोनों पार्टीज के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट जैसा रिश्ता क्रिएट करवा देता है। There is no agreement at all between the parties, तो पार्टीज अपनी इच्छा से जाती नहीं एक दूसरे के पास, वो हो भी सकता है वो एक दूसरे को जानती भी ना हो दोनों पार्टीज, तो कोई एग्रीमेंट भी नहीं होता है इनमें। The contract came into being after the party has received a profit और मनी। ये कॉन्ट्रैक्ट तभी, अ, उसमें आता है, मतलब, अ, तभी ये कॉन्ट्रैक्ट बनता है जब पार्टी ने कोई प्रॉफिट या मनी रिसीव की होती है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में मैंने बताया है कि जो बी है उसने ए से पैसे जो है वो रिसीव करे, ठीक है, अब उसकी जिम्मेदारी बनती है वो पैसे ए को वापस करे, तो मीन्स यहाँ पे उसे प्रॉफिट हो गया है, तो वहाँ पे लॉ एंटर कर देता है और कहता है कि बी की जिम्मेदारी बनती है वो पैसे ए को वापस करेगा। Okay, next is types of quasi contract. Section 68 to 72 of Indian contract act 1872 ये डिस्क्राइब करता है कि Quasi Contract कितने टाइप्स के होते हैं। जैसे कि claims for necessaries supplied section 68, फिर सेक्शन 69, 70, 71, 72, ये सारे हम जो टाइप्स हैं हम एक एक करके मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। First is claims for necessary supplied, ये सेक्शन 68 के अंडर आता है। हाँ, अगर आप ये क्वेश्चन करोगे तो इसके सेक्शन जरूर लिखना, क्योंकि सेक्शन से आपको लॉ में ज्यादा मार्क्स मिलते हैं। If a person incapable of entering into a contract, incapable person कौन होता है? जो Contract नहीं कर सकता, ठीक है, जो कॉम्पिटेंट नहीं है। जब मैंने कॉम्पिटेंसी ऑफ पार्टीज वाला चैप्टर कराया था कैपेसिटी टू कॉन्ट्रैक्ट, तो मैंने आपको बताया था कि जैसे माइनर हो गया या फिर जो लुनेटिक पर्सन होता है, जो दिमागी तौर से पागल होता है, वो इंसान इनकैपेबल होता है, वो कॉन्ट्रैक्ट में एंटर नहीं कर सकता। तो कोई ऐसा इंसान जो इनकैपेबल है और anyone whom who is legally bound to support, ठीक है, या तो वो पर्सन जो खुद इनकैपेबल है या फिर उस इनकैपेबल के ऊपर किसी और की भी जिम्मेदारी है, मीन्स उसकी जिम्मेदारी बनती है वो किसी और को भी सपोर्ट करे, is supplied by another person with necessaries, ठीक है, तो ऐसे इनकैपेबल पर्सन को अगर कोई दूसरा बंदा, दूसरा पर्सन नेसेसरीज देता है उसकी कंडीशन के according, the supplier is entitled to recover the price from the property of incapable person, ठीक है। तो मैं एग्जांपल से बताती हूँ, अगर आप एक माइनर को आ, कुछ नेसेसरीज प्रोवाइड करते हो तो उसकी पेमेंट जो है वो सप्लायर, माइनर कभी पर्सनली रिस्पॉन्सिबल नहीं होगा वो पेमेंट के लिए, उसकी पेमेंट सप्लायर कहाँ से लेगा, उसकी प्रॉपर्टी से, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल दी है, Ajay is a minor, Ajay एक माइनर है, उसने राइस खरीदे, चावल खरीदे खाने के लिए विजय से, तो विजय जो है यहाँ पे अजय से पैसे रिकवर नहीं कर सकता, वो अजय की प्रॉपर्टी से पैसे रिकवर कर सकता है। Okay, for the application of this section the following condition must be fulfilled. ये सेक्शन को पूरा करने के लिए मींस प्रॉपर्टी से रिकवर वो पैसे तभी रिकवर कर सकता है अगर ये कंडीशन पूरी होती है। First is the goods provided to the incapable person must only be the necessaries of life according to his social status, कि जो गुड्स इनकैपेबल पर्सन को प्रोवाइड किए जा रहे हैं वो नेसेसरीज ही होनी चाहिए, लग्जरीज नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और नेसेसरीज डिपेंड करती है उस पर्सन का सोशल स्टेटस क्या है, तो उसके सोशल स्टेटस के अकॉर्डिंग नेसेसरीज होनी चाहिए। Second is such necessaries must not be a gift और ए चैरिटी, ऐसी नेसेसरीज जो वो गिफ्ट या चैरिटी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। It is only the property of the incapable person which is liable for meeting the liability. The person himself is not personally liable. ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि इनकैपेबल पर्सन की सिर्फ प्रॉपर्टी ही जिम्मेदार होती है पेमेंट करने के लिए नेसेसरीज के लिए, वो पर्सन जो इनकैपेबल है वो पर्सनली कभी भी खुद जिम्मेदार नहीं होता है। Next is such necessaries must only be provided to incapable और those who are dependent upon him. ये नेसेसरीज या तो आप इनकैपेबल को प्रोवाइड कर रहे हो या फिर उस पर्सन को दे रहे हो जो उसके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि अगर आप गुड्स नेसेसरीज जो है वो किसी लुनेटिक को दे रहे हो, लुनेटिक कौन होता है, जो दिमागी तौर से पागल होता है, ठीक है, लुनेटिक को दे रहे हो या लुनेटिक की वाइफ को दे रहे हो, ठीक है, तो उसकी वाइफ जो है वो लुनेटिक पे ही डिपेंड करती है, तो उस केस में भी वो पेमेंट लुनेटिक की प्रॉपर्टी से ही होगी। The incapable person had not already a sufficient supply of these necessaries. जो इनकैपेबल पर्सन है उसके पास पहले से ही Necessaries की बहुत ज़्यादा सप्लाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर उसके पास पहले से ही Necessaries पड़ी है और आप आगे से और Necessaries दे रहे हो, तब फिर आप उसकी पेमेंट उसकी प्रॉपर्टी से रिकवर नहीं कर सकते। तो फिर उसके पास पहले से ही सप्लाई नहीं होनी चाहिए, मीन्स उसे ज़रूरत होनी चाहिए। Necessaries इंक्लूड, अब Necessaries में क्या-क्या चीज़ें आती हैं, जैसे कि माइनर की एजुकेशन पे जो खर्चा हो रहा है वो उसके लिए Necessaries है। एक्सपेंस ऑन द क्रीमेशन और the funeral of incapable person, wife, husband और चिल्ड्रन, ठीक है। अगर कोई लुनेटिक है, दिमागी तौर से पागल है, उसकी वाइफ का अगर कोई क्रीमेशन हो रहा है, ठीक है, क्रीमेशन और फ्यूनरल मीन्स जो, अ, डेथ पे जो खर्चा आता है, ठीक है, तो वो लुनेटिक की ही जिम्मेदारी है, जो पागल इंसान है उसी की वाइफ है तो उसी की जिम्मेदारी है, तो उसकी भी पेमेंट उसकी प्रॉपर्टी से होगी, वो पर्सन खुद कभी जिम्मेदार नहीं होगा। ओके, तो ये सारी Necessaries में आती हैं। Next is payment by an interested person, ये सेक्शन 69 के अंडर आता है, ये second type of quasi contract है। This section provides that if a person makes the payment which is the legal duty of another person, ये सेक्शन कहता है कि अगर एक पर्सन पेमेंट करता है किसी दूसरे के लिए, मींस जो जिम्मेदारी किसी और पर्सन की थी पे करने की, लेकिन उसको पे किसी और ने कर दिया। सपोज अगर ए है, ए ने बी के लिए पेमेंट कर दी, ठीक है, जिम्मेदारी किसकी थी, बी की पे करने की, लेकिन पे किसने कर दिया, ए ने अपनी मर्जी से। In such cases the person who made the payment, तो ऐसे केसेस में जिस पर्सन ने पेमेंट करी है, तो यहाँ पे पेमेंट किसने करी है, ए ने करी है, can recover such money from the person who is legally bound to pay. तो जब ए ने पेमेंट कर दी तो उसके बाद वो पैसे बी से रिकवर करेगा, क्योंकि एक्चुअल में जिम्मेदारी तो बी की बनती थी ना पे करने की, तो बी की जगह पे ए ने पे कर दिया, अब पे करने के बाद ए वो पैसे वापस बी से ले लेगा। Okay, for the application of this section, इस सेक्शन को अप्लाई होने के लिए ये कंडीशंस पूरी होना बहुत जरूरी है। First is a person must by law be bound to pay some money, ठीक है, लॉ की तरफ से एक पर्सन जो है वो बाउंड होना चाहिए, मीन्स उसकी जिम्मेदारी होनी चाहिए पैसे पे करने की, ठीक है। और another person must be interested, और एक और पर्सन होना चाहिए जो इंटरेस्टेड होना चाहिए वो पेमेंट करने के लिए, ठीक है। पहला कंडीशन तो ये है कि एक पर्सन ऐसा होना चाहिए जिसकी, जिसको लॉ की तरफ से पैसे पे करने हैं, मीन्स उसकी जिम्मेदारी बनती है। सेकंड है कि एक और ऐसा पर्सन होना चाहिए जो उसके बिहाफ पे पेमेंट करना चाह रहा हो, मतलब इंटरेस्टेड होना चाहिए। और थर्ड कंडीशन है कि जो दूसरा पर्सन इंटरेस्टेड है पे करने के लिए उसने पैसे पे कर दिए क्योंकि उसका अपना भी इंटरेस्ट उसमें इन्वॉल्व था। ओके, ये आपको आगे मैं एग्जाम्पल केस से समझाऊंगी, उससे ज़्यादा क्लियर होगा। ये केस है हमारा हजारी लाल वर्सेस नौरंग लाल का। इस केस में क्या हुआ देखो, in this case H was the lease holder of the land. इस केस में एच जो था एक पर्सन था, वो लीज होल्डर था लैंड का, जमीन का ज़मीन को उसने लीज पे ले रखा था, किराए पे ले रखा था एच ने। जो ज़मीन किसकी थी? एन की थी। और जो एन था उसने क्या कर रखा था, who had not paid any land revenue for many years. N ने बहुत सालों तक लैंड रेवेन्यू पे नहीं करा हुआ था सरकार को, ठीक है। The state had served a notice to N, state ने नोटिस दिया एन को कि आप that unless the arrears of the revenue were paid by certain date the, the land would be, यहाँ पे द आएगा, the land would be auction to realise the arrears. Government ने उसको नोटिस दिया एन को कि अगर आप लैंड एरियर्स जो है किसी पर्टिकुलर डेट तक पे नहीं करते हो तो हम आपकी ज़मीन को बेच देंगे, मतलब ऑक्शन कर देंगे, नीलामी कर देंगे उसकी, ठीक है, अपने एरियर्स को रिकवर करने के लिए, अपने रेवेन्यू को रिकवर करने के लिए। अकॉर्डिंग टू लेजिस्लेशन, अब यहाँ पे क्या है, अब एच की lease would terminate with the sale of land. अब एच कौन था, वो लीज होल्डर था, वो उस, उसने उस, वो जमीन किराए पे ले रखी थी एन से। तो अगर वो जमीन, अ, स्टेट बेच देती है किसी और को तो एच की लीज तो ऑटोमेटिकली खत्म हो जाएगी, क्योंकि अगर वो किसी और को बिक गई तो फिर एच की लीज भी खत्म हो जाएगी। तो एच ने अपने इंटरेस्ट के लिए क्या करा, वो ले, जो रेवेन्यू एरियर्स थे, जो रेवेन्यू था सरकार का, वो सरकार को पे कर दिया, ठीक है। और बाद में उसने क्लेम करा किससे, एन से, मतलब एन के बिहाफ पे एच ने पे कर दिया। The court held that N was liable to pay H the amount he had paid to clear the arrears. तो कोर्ट ने ये डिसाइड किया कि अब एन जो है वो एच को वो पैसे वापस करेगा जो उसने उसके बिहाफ पे गवर्नमेंट को पे करे हैं। ओके, तो ये भी एक Quasi Contract है। Next is obligation of a person enjoying benefit of non gratuitous act, that is section 70। Okay, ग्रेचु-, एक वर्ड होता है ग्रेचुटस और एक होता है non gratuitous. Gratuitous का मतलब होता है फ्री में, बिना Consideration के, ठीक है। नॉन gratuitous होता है जो फ्री में नहीं होती है, मीन्स उसमें Consideration इन्वॉल्व होती है। तो यहाँ पे नॉन gratuitous है, ये ध्यान रखना, मतलब फ्री में नहीं है, इसमें Consideration इन्वॉल्व है। अब इसका क्या मतलब है, देखो, where irrespective of any agreement or contract a person lawfully does something for another person, बिना किसी एग्रीमेंट के या कॉन्ट्रैक्ट के अगर एक पर्सन लॉफुली, मतलब लॉ की नज़र में, लॉ के तरीके से किसी दूसरे पर्सन के लिए कुछ करता है नॉन ग्रेचुटसली, ये पॉइंट, ये लाइन बहुत ज़रूरी है, नॉन ग्रेचुटसली ये लिखना ज़रूरी है। नॉन ग्रेचुटसली मतलब किसी दूसरे के लिए एक पर्सन काम कर रहा है लेकिन फ्री में नहीं कर रहा है, and the other person enjoys the benefit of a thing done, और दूसरा पर्सन उस चीज़ का फायदा भी उठा रहा है, उसे फायदा भी मिल रहा है उस काम का। The latter is bound to pay the compensation to the former in respect of the thing done. तो जिस पर्सन ने उस चीज़ का फायदा उठाया है, अब उसकी जिम्मेदारी बनती है वो उस पर्सन को जिसने उसके लिए काम करा है उसे वो पेमेंट करे, उसे कंपनसेशन करे। लेटर का मतलब होता है दूसरा, फॉर्मर होता है पहला। तो यहाँ पे जिस पर्सन ने काम किया है वो फॉर्मर हो गया, और जिसके लिए किया है मीन्स जिसने बेनिफिट एंजॉय करा है वो लेटर हो गया। ओके, For the application of this section, इस सेक्शन को अप्लाई होने के लिए ये कंडीशन पूरी होना बहुत ज़रूरी है। The things must have been done lawfully, जो, जो काम किया गया है वो लॉफुली होना चाहिए। It must have been done by a person not intended to act gratuitously, means उसने ग्रेचुअसली काम नहीं करा, ठीक है, फ्री में नहीं करा, उसने नॉन ग्रेचुअसली करा है। The person for whom the act is done must have enjoyed the benefit of it, जिसके लिए आपने काम करा है उसे उस चीज़ का फायदा हुआ है, उसने उस बेनिफिट को एंजॉय किया है। तो ये तीन कंडीशन होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप इसका फ़ायदा ले सकते हैं इस सेक्शन का। अब इसमें केस है Damodar Mudaliar versus secretary of state for India, 1894 का ये केस है। इसमें क्या हुआ था, the government carried out, uh, repairs to an irrigation tank. Government ने क्या करा, रिपेयर करवाए, किस चीज़ के, इरिगेशन, कोई पानी का टैंक था उसको रिपेयर करवाया सरकार ने, owned by government jointly with the zamindar, ठीक है। और वो जो टैंक था वो गवर्नमेंट का, अ, जॉइंट था जमींदार के साथ, मतलब उस टैंक के ओनर दो थे, गवर्नमेंट का भी हिस्सा था और जमींदार का भी हिस्सा था, लेकिन उस पर सारा खर्चा किसने करा, सरकार ने करा उसको ठीक कराने में। And sued the zamindar for the contribution in respect of expenses incurred for the repairs. और गवर्नमेंट ने क्या करा, खर्चा करने के बाद, इरिगेशन टैंक ठीक कराने के बाद जो जमींदार था उस पर केस किया कि भाई, उसे स्यू किया कि आप अपने हिस्से का कंट्रीब्यूशन हमें दो, हम सारा खर्चा क्यों करें, क्योंकि it was held that government in carrying out the repairs had acted lawfully and not intended to carry them gratuitously. क्योंकि गवर्नमेंट ने वो जो रिपेयर्स करवाए थे उसने लॉफुली काम करा था और उसने फ्री में नहीं करा, ठीक है, क्योंकि दोनों ऑनर है इसमें, गवर्नमेंट भी ओनर है उसका टैंक का और जमींदार भी है, तो गवर्नमेंट ने फ्री में नहीं रिपेयर करवाए, तो गवर्नमेंट ने करवा दिया तो फिर वो अपना, अ, जमींदार को बोलेगी कि तुम अपना हिस्सा कंट्रीब्यूट करो एक्सपेंस का, ठीक है। And that the zamindar who enjoyed the benefit of the repairs, और अब जमींदार मालिक भी है, ठीक है, सरकार के साथ वो भी मालिक है, तो उसने भी उस रिपेयर का फायदा उठाया। अब वो कंपनसेशन गवर्नमेंट को पे करेगा, क्योंकि दोनों ओनर है, गवर्नमेंट भी ओनर है, जमींदार भी ओनर है, तो दोनों का फर्ज बनता है कि जो रिपेयर पे खर्चा आया है वो दोनों आधा आधा बांटेंगे। तो अगर सरकार ने खर्चा कर दिया है पूरा तो वो अपना हिस्सा जमींदार जो है वो सरकार को पे करेगा, ठीक है, क्योंकि सरकार ने ये काम लॉफुली करा है और फ्री में नहीं करा है, नॉन ग्रेचुअसली करा है। Okay, next is responsibility of finder of goods. Finder of goods का मतलब होता है अगर जैसे आपको रास्ते पे पड़ी हुई चीज़ मिल जाती है तो आप फाइंडर ऑफ गुड्स हो गए, मतलब आपको वो चीज़ मिली है। ये सेक्शन 71 के अंडर आती है। A person who finds the goods belonging to another, एक पर्सन जिसको कोई गुड्स मिलते हैं जो कि किसी दूसरे के हैं, takes them into his custody, वो अपनी कस्टडी में उसको ले लेता है, is subject to the same responsibility as a bailee, उसकी वही जिम्मेदारी बन जाती है जो कि एक बेली की होती है बेलमेंट के अंदर। Such goods does not become the property of the finder. इसका मतलब ये नहीं है कि अगर आपको रास्ते पे पड़ी हुई कोई चीज़ मिल गई तो वो आपकी अपनी प्रॉपर्टी हो गई। लॉ कहता है कि आपका फर्ज बनता है कि आप ओनर को ढूंढो और उसे वो चीज़ वापस करो।
अब देखो duty of finder of goods, क्या ड्यूटी होती है finder of goods की? It is the duty of the finder to take the adequate care of the goods. ये पहली जिम्मेदारी बनती है जो गुड्स को मतलब जिसको गुड्स मिलते हैं कि वो गुड्स का बहुत ज़्यादा ध्यान रखे। Second, he must also try to trace the owner of the goods. वो गुड्स के ओनर को भी ढूंढने की पूरी पूरी कोशिश करे ताकि वो गुड्स को उसे वापस कर सके। Third, when he finds the lawful owner, अगर उसे लॉफुल ओनर मिल गया है, he must return the goods to the owner, तो वो सारे जो गुड्स उसे मिले हैं वो उस ओनर को वापस कर दे। If he has spent some money on the maintenance of goods or on trying to find out the owner, he is legally entitled to be reimbursed for such expense. अगर उसने कुछ खर्चा करा है उस गुड्स को मेंटेन करने के लिए, मतलब उस गुड्स को संभालने में अगर उसका कुछ खर्चा आया है या फिर ओनर को ढूंढने में उसका जैसे कोई खर्चा लगा, पेट्रोल का कुछ खर्चा लगा, तो वो लीगली इंटाइटल्ड है, मीन्स वो लॉस की नज़र में या फिर वो कोर्ट में जाके वो एक्सपेंस को वापस ले सकता है ओनर से। जैसे ही ओनर मिलेगा वो उसे बोल सकता है कि तुम्हारे गुड्स को संभालने में मुझे इतना खर्चा लगा है, अब ये मुझे दे दो और अपने गुड्स वापस ले लो। रीइम्बर्स होता है वापस लेना, ठीक है। If the owner of the goods does not pay the finder, अगर ओनर जैसे मिल गया गुड्स का और वो फाइंडर को पे नहीं कर रहा है, कि मीन्स फाइंडर ने बोला कि मेरा इतना खर्चा हो गया इसको संभालने में इन गुड्स को, और वो मना कर रहा है कि मैं तुम्हें पे नहीं करूंगा, the expenses incurred by him on the maintenance of goods, मतलब जो भी उसने खर्चा करा है गुड्स को मेंटेन करने के लिए या फिर ओनर को ढूंढने के लिए जो उसका खर्चा हुआ है, अगर ओनर मना करता है कि मैं फाइंडर को ये पैसे नहीं दूंगा, the finder may refuse to hand over the goods to the owner, तो फाइंडर मना कर सकता है कि जब तक तुम मेरा खर्चा नहीं दोगे जो मैंने इस गुड्स पे करा है तब तक मैं तुम्हें गुड्स नहीं दूंगा, तो वो मना कर सकता है। लेकिन but he can not sue the owner for the reimbursement of the expenses incurred by him. वो गुड्स देने से उसे मना कर सकता है, लेकिन वो उसे कोर्ट में नहीं लेके जा सकता कि मैंने इस पे इतना खर्चा करा है इसके गुड्स पे, इसको बोलो मुझे पेमेंट करे, तो उसे कोर्ट पे नहीं लेके जा सकता, लेकिन वो गुड्स देने से मना कर सकता है, बस वो इतना कर सकता है। Okay, next is the finder can retain the goods in the following cases. किन केसेस में फाइंडर जो है वो गुड्स को अपने पास रख सकता है? Where the owner can not with reasonable diligence be find out. अगर जैसे ओनर पर्सन जो finder of goods है, जिसको गुड्स मिले हैं, उसने बहुत जोर लगा लिया पर ओनर उसे मिल ही नहीं रहा, तब वो गुड्स को अपने पास रख सकता है। Second, where the owner is find out but refuses to pay the lawful charges of the finder. अगर ओनर मिल गया है लेकिन वो मना कर रहा है जो भी चार्जेस फाइंडर ने उससे मांगे हैं कि भाई तुम्हारे गुड्स को संभालने में मेरा इतना खर्चा आया और ओनर मना कर रहा है वो पे करने के लिए, तो वो जो फाइंडर है वो गुड्स अपने पास रख सकता है। If the expense of the finder is two third of the cost of goods, अगर फाइंडर मतलब जिसको गुड्स मिले थे उसका खर्चा उन गुड्स पे, उस मतलब जितने के गुड्स हैं उसका टू थर्ड उसका खर्चा आ गया है उन गुड्स पे। And the goods are likely to be spoiled, spoiled होता है खराब होना, और गुड्स इस तरीके के हैं कि वो जल्दी ही खराब हो जाएंगे अगर ज़्यादा समय तक, ज़्यादा समय तक रखे, मतलब वो पेरिशेबल नेचर के गुड्स थे। The finder has a right to sell them, तो फाइंडर के पास ये हक है कि वो उन गुड्स को बेच सकता है, लेकिन तभी अगर लॉफुल ओनर मना करता है to reimburse him for the expenses incurred. अगर लॉफुल ओनर मिल गया और उसने मना कर दिया कि मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगा जो तुम्हारा खर्चा आया है, तो उस केस में गुड्स अगर स्पॉइल्ड नेचर के हैं, पेरिशेबल नेचर के हैं और उसका जो खर्चा आ गया है उन गुड्स पे वो two third of the cost of goods है, तो फाइंडर के पास ये हक है वो गुड्स को सेल कर सकता है। ओके, अब इसमें केस है हॉलिन्स वर्सेस फॉलर का। ये केस क्या था? H picked up a diamond from the floor of F shop. H को डायमंड मिला, हीरा मिला, कहाँ पे? एफ की शॉप के अंदर, मतलब जमीन पे पड़ा हुआ मिला। उसने क्या करा, वो डायमंड उठा के एफ को दे दिया and keep it till the owner is found, और उसको बोला कि आप अपने पास रखो जब तक इसका मालिक नहीं मिल जाता इन इस हीरे का। In spite of the best efforts, बहुत सारे एफर्ट्स किए गए, true owner could not be reached, true owner नहीं मिला, मतलब बहुत ढूंढने के बाद भी असली मालिक उसका नहीं मिला। After some time H tender to F the lawful expenses incurred by him for finding the true owner. कुछ समय बाद एच एफ के पास आया और उसने उसे बताया कि मैंने इतना खर्चा करा इस ओनर को ढूंढने के लिए, इसके ओनर को ढूंढने के लिए, ट्रू ओनर को, लेकिन मुझे नहीं मिला। और उसने एफ को बोला कि to hand over the diamond to him, कि तुम्हें मालिक, तुम्हें भी मालिक नहीं मिला, मैंने तो खुद बहुत खर्चा कर दिया, अब तुम ऐसे करो वो डायमंड मुझे दे दो। क्यों? क्योंकि वो डायमंड किसको मिला था? एच ही को मिला था। एफ रिफ्यूज्ड, एफ ने ये कह के मना कर दिया कि तुम कौन सा मालिक हो तो मैं तुम्हें क्यों दूं। It was held that F must return the diamond to H. ये डिसाइड हुआ कि एफ जो है वो डायमंड एच को रिटर्न करेगा। क्यों करेगा? क्योंकि एच कौन था? Finder of goods. H was entitled to retain it against the whole world except the true owner. या तो वो डायमंड ओनर के पास होना चाहिए, और जब तक ओनर नहीं मिलता है तो इसमें किसकी जिम्मेदारी बनती है? Finder of the goods. और इस केस में फाइंडर कौन है? एच, क्योंकि वो हीरा एच को मिला था, तो एच की जिम्मेदारी बनती है, एच जो है वो एफ से वो डायमंड जो है वो वापस ले सकता है। Okay, next is money paid by mistake और अंडर coercion. अगर आप किसी को पैसे पे कर सकते, पे कर देते हो गलती से, या फिर coercion, दब, किसी दबाव के अंदर आके किसी को पैसे पे कर देते हो, या फिर गलती से पे कर देते हो, तो उस केस में भी आपकी जिम्मेदारी बनती है, आपको वो पैसे वापस मिलेंगे। ठीक है। A person to whom money has been paid और एनीथिंग डिलीवर्ड बाय मिस्टेक, जिस पर्सन को आपने कुछ पैसे पे कर दिए या फिर कुछ गुड्स उसको डिलीवर कर दिए मिस्टेक से, गलती से, under the coercion, must repay और रिटर्न इट। तो जिसको गलती से आपने पे करे हैं अब उस पर्सन की जिम्मेदारी बनती है वो पैसे आपको वापस करेगा। फॉर एग्जाम्पल देखो, A and B jointly owe rupees ten thousand to C. A और बी ने जॉइंटली दस हजार रुपये सी को देने थे मिलके। A alone pays the amount to C. A ने क्या करा, अकेले ही दस हजार सी को दे दिया without the knowledge of B, बिना बी को बताए सी ए ने सारे पैसे सी को दे दिए। Later on B also pays rupees ten thousand to C. बाद में बी ने भी दस हजार सी को दे दिए क्योंकि बी को नहीं पता था कि ए ऑलरेडी पे कर चुका है to clear the loan. Here अब जो सी है उसके पास तो ट्वेंटी थाउजेंड आ गए, वो तो प्रॉफिट में आ गया। तो here C is lawfully bound to return the amount paid by B. तो यहाँ पे सी की जिम्मेदारी बनती है कि जो सेकंड वाले दस हजार लिए हैं उसने बी से, वो उसे वापस करेगा। तो ये कॉन्ट्रैक्ट इसलिए किए गए ताकि कोई भी पर्सन इस चीज़ का फायदा ना उठा सके। अगर ये Quasi Contract नहीं होता, अगर लॉ इंटरफेयर नहीं करता, फिर तो कोई भी किसी का भी फायदा उठा लेता, ठीक है। तो इसलिए ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये क्रिएट किया गया इंडियन Contract एक्ट के अंडर। ओके, आई होप आपको आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इनकेस अगर आपको कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और हाँ, मैं एक चीज़ और बोलना चाहती हूँ, अ, मुझे स्टूडेंट्स कहते हैं कि मैम आप बहुत जल्दी जल्दी वीडियोस बनाया करो। मैं रोज़ वीडियोस अपलोड नहीं कर सकती, ये मेरे लिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि मुझे सारा टाइप करना पड़ता है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है। लेकिन हाँ, मैं आपके ये मत सोचना, मैं आपके सारे कमेंट्स पढ़ती हूँ और आपके आ, सारे मैं चीज़ें नोटिस करती हूँ। जो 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 टॉपिक आपको चाहिए आपको ज़रूर उस टॉपिक पे वीडियो मिलेगी, बट थोड़ा सा मुझे टाइम लगेगा। सो आई होप आप ये चीज़ समझेंगे। सो इन केस कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख देना। और हाँ, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। So thank you.